उसे यही जवाब देता है। अब यहाँ पे हैग्री उसे कहता है कि मुझे ये देने में कम से कम एक महीना लग जाएगा, इसलिए तुम इतनी जल्दबाजी मत करो। तो तियांग चैन कहता है कि मैं इतनी जल्दबाजी में नहीं हूँ, बस तुम यहाँ पे मुझे वो पासकोड दे देना। तो वो कहता है कि मैं तुम्हें वो पासकोड दे दूँगा, लेकिन इसके लिए मुझे एक महीने का टाइम चाहिए। तो टियांग चैन कहता है कि कोई बात नहीं, वो सब हो जाएगा। और इसके बाद वो सब अपनी डील पक्की करके वहाँ से निकल जाते हैं। और अब फिर हमें सीन चेंज कर उन्हीं एक्सप्लोरर को दिखाया जाता है जहाँ पे जितने बंदे होते हैं वो उनमें से बाहर निकल रहे होते हैं। अब वहाँ का रास्ता इतना बड़ा तो नहीं था जिसकी मदद से वो सब एक ही बार में निकल सके, लेकिन एक बार में सिर्फ हंड्रेड्स पीपल ही निकल पा रहे थे। अब यहाँ पे लोग आराम से निकल रहे थे और यहाँ पे थंडर गॉड ये सब देखकर कहता है कि यहाँ का एग्जिट बहुत ही ज़्यादा स्मॉल है, पता नहीं इसे बाहर जाने में हमें कितना टाइम लगेगा। अब यहाँ की हालांकि उन सब की स्पीड बहुत तेज़ थी, लेकिन उन सब के लिए अभी भी एक घंटा लगने वाला था। अब Luo feng इन्हीं सबको कैलकुलेट कर रहा होता और कहता है कि अगर यहाँ पे दस पीपल एक सेकेंड में जाएंगे तो एक घंटे में तीस हज़ार लोग ही जा पाएंगे और इसकी मदद से हमें बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा। और होंग भी कहते हैं कि हम लोग आखिरकार एग्जिट के पास पहुंच ही गए। और Luo feng भी स्माइल करते हुए कहता है कि हाँ तुमने सही कहा, हम लोग अब बाहर निकल पाएंगे। और अभी के मुताबिक उनके पास बहुत ज़्यादा वेल्थ था, जो कि अगर बात करें किसी सेक्टर लॉर्ड के बंदे के तो उससे भी ज़्यादा उनके पास कई गुना ज़्यादा वेल्थ था। और अगर बात की पावर की तो Luo feng ने भी अपने क्लाउड कॉन्टैक्ट वाइन को भी ब्रेक थ्रू करवा लिया था, जिसके कारण वो और भी ज़्यादा पावरफुल हो गया था। और यहाँ पे उन सबको बहुत ही ज़्यादा फायदा हुआ था, जिनमें उन्हें वेल्थ और स्ट्रेंथ दोनों मिली हुई थी। और यहाँ पे वो लोग ऐसे ही वेट करने लगते हैं और फाइनली उन सब की बारी आ जाती है और वो लोग भी बाहर निकलने लगते हैं। और Luo feng, Hong, thunder god और ऑगर दोनों बीम ऑफ लाइट बन के इंटर हो जाते हैं उस गेट से। और अब फिर हमें कैंगलैंड स्टार एंशिएंट सिटी को दिखाया जाता है, जहाँ पे सारे एक्सप्लोरर उसी के बाहर खड़े होते हैं और वहाँ अनगिनत एक्सप्लोरर फ्लाई करके आ रहे होते हैं। और यहाँ पे कोई भी भागने की कोशिश नहीं करता है, क्योंकि अगर यहाँ पे किसी ने भी भागने की कोशिश की तो वो मारा जाएगा और यहाँ पे अगर किसी ने ऑर्डर को भी नहीं सुना तो वो भी मारा जाएगा। और हमें बीच हवा में दिखाया जाता है जहाँ पे कई सारे यूनिवर्सल लेवल के बंदे आए हुए होते हैं और यहाँ तक कि डोमेन लॉर्ड के बंदे भी वहीं पे लुके हुए होते हैं, जो कि अपने सारे सर्वाइवर्स को देख रहे होते हैं ताकि उनमें भी उनके बंदे मिले हों, ताकि उनसे उन्हें ट्रेजर्स मिल सके। और अब फिर हमें थंडर गॉड को दिखाया जाता है, जो इन सबको देखकर Luo feng को कुछ बोलता है कि ब्रदर वहाँ देखो। और जब Luo feng उधर देखता है तो वहाँ पे उन सारे पावरफुल वॉरियर्स में से एक डार्क ग्रीन आर्मी में बैठा हुआ एक इंसान होता है, जो कि कोई और नहीं नालान सान होता है। अब नालान सान को Luo feng देख रहे होते हैं इसी कारण लू फेंग के देखने के कारण नालान सान को पता चल जाता है कि कोई उसे घूर रहा है और यहाँ पे लू फेंग ये देख कर उसके एक्सप्रेशन बदल जाते हैं क्योंकि शायद नालान सान ने उसे देख लिया था और लू फेंग की एक्सप्रेशन भी चेंज हो जाते हैं और वहाँ पे नालान सान की नज़र भी लू फेंग पे नज़र आ जाती। अब लू फेंग को देखकर वो कहता है कि क्या लक है, आखिरकार मैं उसे रियलिटी में मिल ही पाया, अब मैं उसे अपने अपमान का बदला यहाँ पे ले लूँगा और मेरा जो स्टेटस है उसके अनुसार मुझे यहाँ कोई नहीं रोक पाएगा। और अभी के दरमियान नालान सान पूरी तरह से कॉन्फिडेंट था क्योंकि इस यूनिवर्स में उसके जैसा यूनिवर्सल लेवल पोजीशन बहुत ही कम था। और अगर बात की जाए यहाँ पर लू फेंग के स्टार लेवल होने की, तो यहाँ पे उसके सामने उसका कोई मुकाबला नहीं था। अगर नालान सान चाहता तो लू फेंग को आराम से मार सकता था क्योंकि लू फेंग सिर्फ स्टार लेवल का ही बंदा था, जिसके कारण उसके लिए उसको मारना इतना आम बात था। अब यहाँ पे फिर हमें सीन चेंज कर कैंगलन स्टार को दिखाया जाता है, जहाँ पर थ्री एक्स माउंटेन की आर्मी एक जगह पे आके रुकी हुई होती है और वहाँ पे दूर से ही नालान सान उसके आर्मी के सेंटर की ओर बढ़ने लगता है और तभी वहाँ पर एक पावरफुल वॉइस बोलता है कि रुको, ये थ्री एक्स माउंटेन आर्मी है, नालान सान तुम यहाँ पे जो हंड्रेड टाइगर बिल्डिंग के हो यहाँ पर कैसे आ सकते हो और आखिर तुम यहाँ पे चाहते हो क्या हो। और वहाँ पे सारे लोग एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं कि आखिर ये नालान सान हमारे तरफ क्यों आ रहा है, जो कि हंड्रेड टाइगर बिल्डिंग से है, तो इसका थ्री एक्स माउंटेन आर्मी में क्या काम। और तभी वहाँ पे एक बंदा आता है जो उसको देख के कहता है कि ओह, तो ये नालान सान हो, तुम हंड्रेड टाइगर बिल्डिंग पीपल हो, तो आखिर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। वहाँ पे जितने भी सत्तर हज़ार लोग होते हैं वो नालान सान को ही देखकर रुक जाते हैं और उसके एक्सप्रेशन बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होते हैं और वो उन्हें मन में ही गाली देने लगते हैं। अब यहाँ पे लू फेंग एक स्टार लेवल के होने के कारण यहाँ पे वो सबको ये बता पा रहा होता है। अब यहाँ पे नालान सान को लगा था कि Lu Feng three X mountain organisation का एक सोल्जर होगा, इसी कारण वो उसे आराम से मार सकता है। लेकिन वहाँ के बंदे नालान सान को रुकने को कहते हैं, बोलते हैं कि आखिर तुम यहाँ क्या कर रहे हो। और वहाँ पे पांच बंदे आ जाते हैं जो कि थ्री एक्स माउंटेन ऑर्गेनाइजेशन के होते हैं और वो पांचों यूनिवर्सल लेवल के होते हैं। अब यहाँ पे वो कहते हैं कि यहाँ पर थ्री एक्स माउंटेन के बंदे हैं तो तुम्हारा यहाँ पे क्या काम है। यहाँ तक कि सेक्टर लॉर्ड और डोमेन लॉर्ड के बंदे भी ऐसा करने की हिम्मत नहीं करते हैं, लेकिन तुम नालानसान फैमिली, तुम हंड्रेड टाइगर बिल्डिंग के होके भी इतनी बार्गेनिंग करने आ गए हो, आखिर तुम्हारी हिम्मत क्या है। तुम चाहते हो कि तुम यहाँ आके हमारे ट्रेजर्स को लूटना चाहो और वो भी तुम यूनिवर्सल बीइंग होके भी इनके सामने ऐसा जरूरत दिखा रहे हो। अब यहाँ पे वो पांचों बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होते हैं। अब यहाँ पे नालानसान स्माइल करते हुए बोलता है, फाइव सर, यहाँ पर मैं आपके आर्मी को लूटने नहीं आया हूँ। तो ये सुनकर वो कहते हैं कि आखिर तुम यहाँ पे क्या करने आए हो? तो वो कहता है कि मेरा यहाँ पे एक पर्सनल एनिमी है, इसलिए मैं उससे सब कुछ अपना सेटल करने वाला था। अब ये सुनकर वो पांचों बंदे कहते हैं कि आखिर तुम्हारा कौन एनिमी है? तो नालान सान कहता है कि उसका नाम लूफेंग है और वो तुम्हारे इस आर्मी का एक स्मॉल सा सोल्जर है। तो ये देखकर वो पांचों एक तरफ दूसरे के घूरते हैं और कहते हैं कि छोटा सोल्जर। तो कहता है नालान सान कि हाँ मुझे वो दे दो, मैं तुम्हारी यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम खड़ी नहीं करूँगा, मैं नहीं चाहता कि यहाँ का मैं शांति भंग करूँ, मैं यहाँ पे तुम सबके साथ कुछ नहीं करना चाहता, इसलिए मुझे लू फैंग को दे दो। अब यहाँ पे वो पांचों बंदे बिल्कुल ही शांत खड़े हुए थे, लेकिन वो यहाँ पे उनको नहीं देना चाहते थे क्योंकि यहाँ पे रूल के खिलाफ था। और ये देखकर नालान सान के एक्सप्रेशन बहुत ही ज़्यादा अगली हो जाते हैं और वो कहता है कि यहाँ पे मैं उसे लेना चाहता हूँ, लेकिन फिर भी वो पांचों नहीं मानते और इसके कारण नालान सान को वहाँ से निकलना पड़ता है। और अब फिर हमें उस आर्मी को दिखाया जाता है जहाँ पे लू फैंग नालान सान को दूर से ही देख रहा होता है और वो देखता है कि नालानसान वहाँ से मुड़ चुका है। और यहाँ पे लू फैंग कहता है कि अभी यहाँ पे नालानसान है, हमें कैसे भी करके उससे अपना पीछा छुड़ाना होगा। और यहाँ पे होंग के एक्सप्रेशन भी अभी गुस्से में होता है और कहते हैं कि हमें उस नालानसान को यहाँ पे मारना ही होगा, नहीं तो ये नालानसान आगे हमारे अर्थ को पीस में नहीं रहने देगा। तो थंडर गॉड कहता है कि क्या हम लोग लॉर्ड मिंगयू को इसके लिए बारे में कहे? तो ये सुनकर लू फैंग की आंखें चमक उठती है और यहाँ पे लू फैंग के पास कोई ना कोई एक आइडिया आने वाला है कि यहाँ पे वो नालानसान को मारना चाहता है। अब यहाँ पे लू फैंग कहता है कि हाँ तुमने सही कहा, अगर हम लोग मिंगयू के पास गए क्योंकि वो एक यूनिवर्सल सेकेंड स्टार मर्सनरी है, यहाँ तक कि वो डोमेन लॉर्ड के अंतर्गत में बहुत पावरफुल आता है, जिसके कारण अगर वो नालानसान को मार दे तो ये उनके लिए कोई बड़ी बात नहीं होगी और यहाँ पे उनके लिए ये आसान बात होगी। अब लू फैंग कहता है कि हमें आखिर कौन सा ट्रेजर्स देना चाहिए जिससे कि इसके सक्सेस के चांस बहुत ही ज़्यादा हाई होंगे। तो थंडर गॉड भी कहता है कि आखिर हम लोग क्या देंगे। तो लू फैंग डिसाइड करता है कि वो लोग उन्हें five level genetic energy weapon देंगे। तो होंग और थंडर गॉड ये देखकर कहते हैं कि क्या सिर्फ एक ही, क्या इसमें वो मान जाएंगे? तो लू फैंग कहता है कि हाँ एक ही बहुत काफ़ी है इनके लिए, क्योंकि अगर लॉर्ड मिंगयू के बारे में देखा जाए तो बबाता के गाइडेंस से हमें पता चला है कि इसकी वेपन की प्राइस बहुत ही ज़्यादा हाई है और यहाँ पर उनको खरीदने के लिए बहुत ज़्यादा पैसे की ज़रूरत होगी और यहाँ तक कि सिर्फ सेक्टर लॉर्ड के बंदे ही इस वेपन को अफोर्ड कर सकते हैं, जिसके कारण मिंगयू एक डोमेन लॉर्ड के होके इसे ज़रूर लेना चाहेंगे और ये उनके लिए काफ़ी होगा। और अब फिर हमें सीन चेंज कर दिखाया जाता है कि ऐसे ही टाइम बीतने लगता है और थ्री एक्स माउंटेन के एक्सप्लोरर सारे अपने एंशिएंट सिटी से उड़कर एक जगह पहुंचते हैं जहां पे कई सारे लोग होते हैं और वहां से घट के सारे लोग फिर से आ जाते हैं और अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। और तभी वहां पे लॉर्ड मिंगयू आते हैं जो और वो कहते हैं कि आखिर मैंने तुम चारों को खोज ही लिया। और यहाँ पे लू फैंग और उनकी टीम उनके सामने झुकती है और अभी लू फैंग के साथ 200 और भी एक्सप्लोरर आए हुए होते हैं जो कि लॉर्ड मिंगयू के ही अंदर थे। अब यहाँ पे लॉर्ड मिंगयू उन चारों को खड़ा करते हैं और कहते हैं कि इतना भी पोलाइट होने की ज़रूरत नहीं है। और वहाँ पे कहते हैं कि तुम्हें मेरे विला में आना होगा ताकि तुम लोग रेस्ट कर सको। और अब फिर हमें एक सिटी को दिखाया जाता है जहाँ पे वो 20 किलोमीटर दूर एंशिएंट सिटी से दूर होता है, जहाँ पे एक old department store paint house होता है। और वहाँ पे नारायण भी उन सबको देख रहा होता है, जहाँ पे लू फैंग को वो मिंगयू के साथ देखकर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि ये अच्छा नहीं है, आखिर मैंने ये एक्सेप्ट नहीं किया था कि लू फैंग आखिर लॉर्ड मिंगयू के साथ कनेक्शन कैसे बना सकता है। और यहाँ पर लॉर्ड मिंगयू लू फैंग के साथ बहुत ही अच्छा बर्ताव कर रहे हैं और अगर ऐसा ही चलता रहा तो उसे मारना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। और यहाँ पे नालानसन बहुत ही ज़्यादा गुस्से में होता है और वहाँ के एक सामान को तोड़ देता है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर लू फैंग और उसके टीम को दिखाया जाता है जो कि लॉर्ड मिंगयू के सामने ही बैठते हैं। अब यहाँ पे लॉर्ड मिंगयू पूछते हैं कि आखिर तुमने मेरे लिए क्या लाया, और यहाँ पे वो ये भी बोलते हैं कि मेरे उन चारों बॉडीगार्ड्स ने बहुत सारे ट्रेजर्स कलेक्ट किए थे, लेकिन किसको पता था कि आखिर वो नाइन प्रिंस लॉर्डिन उन सबको मारकर उन सबके ट्रेजर्स को लूट लेगा, मुझे इस बात की आशा नहीं थी। और यहाँ पे लू फैंग होंग और थंडर गॉड भी एक दूसरे की तरफ देखने लगते हैं। और उन्हें पता था कि लॉर्ड मिंगयू इस बार बहुत ही ज़्यादा अनलकी हो गए क्योंकि उन्हें इतना ज़्यादा फ़ायदा नहीं हुआ। और यहाँ पे मिंगयू उन सब की तरफ देखते हुए बोलते हैं कि तो आखिर तुम्हारी अर्निंग्स उस वर्ल्ड विद इन वर्ल्ड के अंदर कैसी रही। तो लू फैंग कहता है कि हमने वहाँ एक ट्रेजर्स को एक्सचेंज किया। अब ये सुनकर मिंगयू की आंखें खुली की खुली रह जाती है और उन सब की तरफ वो देखने लगते हैं। और मिंगयू पूछता है कि आखिर वो कौन सा ट्रेजर है। तो लू फैंग अपने पास से three metre word broad sword निकालता है जिसके अंदर बहुत ही ज़्यादा इनकार्विंग बनाई हुई होती है और उस वेपन के आते ही वहाँ की स्पेस भी कांपने लगती है और उसकी ऑरा बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती। और यहाँ पे लू फैंग उस वेपन को निकालते हुए कहता है कि लॉर्ड मिंगयू ये level five genetic energy weapon है जो कि एयर कटर नाइफ है। तो ये देखकर उनकी आंखें चमक उठती है और कहते हैं कि अच्छा बहुत अच्छा, ये तो एक ट्रेजर है। अब यहाँ पे अगर बात की जाए बेंडी की तो उसने इससे भी ज़्यादा कई गुना ट्रेजर्स वैल्यूबल निकाले थे, लेकिन यहाँ पे ये भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव था जो कि लॉर्ड मिंगयू के काम आ सकते थे। अब बात की जाए लेवल थ्री वेपन की तो उनकी कॉस्ट कुछ hundred billion black dragon dollars होती है, लेकिन अगर वही बात करें लेवल फाइव जेनेटिक वेपन की तो बहुत ज़्यादा कॉस्टली होती है और इनकी पावर डिफरेंस भी बहुत ज़्यादा होती है और ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होती हैं। अब लू फैंग से मिंगयू कहते हैं कि मैं सरप्राइज हूँ, तुमने आखिर मेरे लिए इतना अच्छा प्रेजेंटेशन लाया, तो बताओ तुम्हें आखिर इसकी प्राइस क्या चाहिए। तो लू फैंग कहता है कि मैं इसके प्राइस के बारे में सोच भी नहीं सकता, इसकी प्राइस मेरे इमेजिन से भी बाहर है। तो वो कहते हैं कि हाँ तुमने सही कहा, अगर मेरी पूरी वेल्थ भी मिला दी जाए तो इसके पास भी नहीं आएंगे। और लॉर्ड मिंगयू उसके तरफ देखते हुए बोलते हैं कि जैसा कि मैंने तुमसे कहा था मैं तुम्हारे साथ मिसट्रीट नहीं करूँगा, तो बताओ क्या तुम्हारी कोई रिक्वेस्ट है? तो लू फैंग कहता है कि हाँ, मैं एक इंसान को मारना चाहता हूँ। तो मिंगयू ये सुनकर कहते हैं कि किसको, आखिर उसकी पावर क्या है, क्या वो डोमेन लॉर्ड है, क्या वो किस लेवल पे है? तो लू फैंग कहता है कि वो यूनिवर्सल level 9 का बंदा है। तो ये सुनकर मिंगयू हंसते हैं और कहते हैं क्या यूनिवर्सल level 9, ये तो बहुत ही आसान है मेरे लिए। अब यहाँ पे लू फैंग अगर किसी यूनिवर्सल level 9 के बंदे को 10 को भी मारने के लिए बोलता तो वो कर देते हैं, क्योंकि इसके सामने वो कुछ नहीं था। और फिर वो बोलते हैं कि ऐसा क्या होगा कि मैं अपनी 1/3 ऑफ टेरिटरी तुम्हें दे दूँ, जहाँ पे तुम्हें मैं 1 लाख प्लानेट देने वाला हूँ, जिसमें कि तुम्हें आधा अधिकार होगा और आधा मेरा, और वहाँ पे पूरी तरह से तुम ही राज करोगे, वहाँ के अर्निंग को लेके वो सब तुम्हारे पास ही होगा। और अगर तुम्हें कैश चाहिए तो इसके बारे में लॉर्ड मिंगयू सोचने लगते हैं कि आखिर लू फैंग को वो कैश कैसे देंगे। और अब फिर हमें लू फैंग को दिखाया जाता जो कि कहता है कि मैं सिर्फ स्टार लेवल का ही बंदा हूँ और मेरे पास इतनी ज़्यादा प्रॉपर्टी और मनी होना बेकार है और मैं उनका यूज़ भी नहीं कर सकता हूँ, लेकिन आप एक डोमेन लॉर्ड हैं तो आपके पास ये रह सकता है, और अगर मेरे पास इतना ज़्यादा पैसा हुआ तो सबकी नज़र मेरे पास आ जाएगी। तो वो कहते हैं कि आखिर कैसा होगा कि तुम्हें मैं दस हज़ार लाइफ प्लैनेट्स दे दूँ। तो ये सुनकर लू फैंग कहता है कि नहीं, मुझे सिर्फ 100 लाइफ प्लैनेट ही दे दीजिए, मेरे लिए काफ़ी है। अब यहाँ पे लू फैंग के लिए 100 लाइफ प्लैनेट भी बहुत ज़्यादा था। तो लॉर्ड मिंगयू कहते हैं कि ठीक है, मैं तुम्हें 100 प्लैनेट्स देने वाला हूँ जिस पे लाइफ होने वाली है, और यहाँ पे इसके कारण कोई तुम पे नज़र भी नहीं बनाएगा। और अगर बात करें कैश की तो मैं उतना ज़्यादा केयर नहीं करता हूँ क्योंकि इसकी प्राइस मेरे सोच से ही बहुत ज़्यादा है। और फिर यहाँ पे लू फैंग कहता है कि लॉर्ड मिंगयू आप जितना चाहे दे सकते हैं, हम तीनों के लिए ये काफ़ी है। तो लॉर्ड मिंगयू कहते हैं कि फिर ठीक है, तुम अपना अकाउंट नंबर मुझे दो। अब लू फैंग उन्हें अपना अकाउंट नंबर दे देता है और अब फिर हमें यूनिवर्स गैलेक्सी बैंक को दिखाया जाता है, जहाँ पे लॉर्ड मिंगयू उनके बैंक अकाउंट को देखकर कहते हैं कि तुम्हारे पास कुछ पैसे तो है, और यहाँ पे वो लू फैंग के बैंक अकाउंट में कुछ पैसे ट्रांसफर कर देते हैं। और तभी लू फैंग के पास एक मेल आता और बबाता उसे खोलकर देखती है, और जहाँ पे लू फैंग अपने कॉन्शियसनेस में जाके उसे देखता है तो उसमें वहाँ पे एक मेल आया होता है कि रिस्पेक्टेड कस्टमर, आपके बैंक अकाउंट में 20 बिलियन यूनिवर्स डॉलर आए हुए थे, जबकि आपके bank account 10 billion universe dollar के मार्जिन को क्रॉस कर दिया है। इसके कारण आपका bank account 2 star level account में प्रमोट कर दिया जाता है और इसके साथ आपको कई सारे प्रिविलेजेस भी मिलेंगे। और अब फिर हमें उसके नीचे और भी ज़्यादा दिखाया जाता है, जिसके नीचे लू फैंग के प्रिविलेजेस के बारे में लिखा हुआ होता है कि यूनिवर्सल गैलेक्सी बैंक में आपको जैसे जैसे स्टार लेवल में अप होंगे आपको उतनी ज़्यादा प्रिविलेज मिलेंगी। और यहाँ पे लू फैंग के पास ऑलरेडी 10 बिलियन यूनिवर्स डॉलर से ज़्यादा हो गया था, जिसके कारण वो 2 स्टार क्लाइंट बन चुका था। और लू फैंग को पता था कि एक स्टार क्लाइंट होना भी कितनी ज़्यादा बड़ी बात होती है। और अभी के दरमियान उसके पास 10 बिलियन यूनिवर्स डॉलर है, और अगर एक यूनिवर्स डॉलर की बात करें तो टोटल 33,000 कानून डॉलर्स होते हैं, जैसे कि अगर टेन बिलियन यूनिवर्स डॉलर किया जाए तो थर्टी थ्री ट्रिलियन गानू डॉलर्स होते हैं। और अगर बात करें एक प्लानट की तो वो one trillion black dragon dollars होती है और सेवन हंड्रेड मिलियन गानू डॉलर्स। और अगर बात करें टेन बिलियन यूनिवर्स डॉलर की तो उससे हम लोग पचास हज़ार लाइफ प्लैनेट्स को खरीद सकते हैं। और ये सब जान के लू फेंग बहुत ही ज़्यादा शौक हो जाता है और उसे यकीन नहीं आता कि डोमेन लॉर्ड मिंगयू ने उन्हें इतना कैश दिया है। और लू फेंग वहाँ पे उठता है और वहाँ पे वो जाने लगता है, लेकिन लॉर्ड मिंगयू उन्हें रोकते हैं और कहते हैं कि बैठो बैठो। लेकिन यहाँ पे लू फेंग चाह कर भी नहीं उठ सकता था क्योंकि लॉर्ड मिंगयू की फॉर्मलेस एनर्जी उनके सोल्जर को प्रेस कर देती है, जिसके कारण वो फिर से बैठ जाते हैं। अब यहाँ पे मिंगयू कहते हैं कि इतना मत सोचना कि मैंने तुम्हें बहुत ज़्यादा दे दिया है, मैंने तुम्हें बहुत ही कम दिया है, क्योंकि जो तुमने आर्क ब्लेड कटर मुझे दिया है उसके सामने ये कुछ भी नहीं है। लेकिन तभी वहाँ पे एक स्पेस अराउंड बनने लगती है और वहाँ पे एक आदमी आ जाता है, जिसे देखकर लू फेंग, होंग, थंडर गॉड और आगो सभी शौक हो जाते हैं। और तभी एक बंदा वहाँ पे आ जाता है जिसके सर पे दो हॉर्न्स लगे हुए होते हैं और उसकी आंखों में भी चमक दिखाई दे रही थी। और वहाँ पे वो आते ही उसको देखकर लॉर्ड मिंगयू खड़े हो जाते हैं और कहते हैं लॉर्ड जनरल। और यहाँ पे वो दोनों अपने आप में बात करने लगते हैं और हमें बताया जाता है कि वो एक सेक्टर लॉर्ड है जो कि थ्री एक्स माउंटेन से बिलोंग करते हैं। और उन्हें देखकर लू फेंग, होंग, थंडर गॉड और आगे भी शौक हो जाते हैं कि क्या एक सेक्टर लॉर्ड, और उन्हें यकीन नहीं होता कि आखिरकार वो पर्सनली एक सेक्टर लॉर्ड को देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे लू फेंग उन सब की तरफ देख भी नहीं पा रहा था क्योंकि उनकी ऑरा ही बहुत ज़्यादा स्ट्रांग थी, जिसके कारण लू फेंग के दिल में भी उनके प्रति डर बैठ गया था। अब यहाँ पे वो कहता है टॉल मैन कि मिंगयू तुम्हारा लक इतना भी बुरा नहीं है। तो मिंगयू भी उसके सामने रिस्पेक्ट दिखाता है और कहता है कि हाँ। अब यहाँ पे वो टॉल बंदा कहता है कि मैं इस एयर कटर ब्लेड को खरीदना चाहता हूँ। तो मिंगयू भी कहते हैं कि हाँ, वैसे भी मैं इस level five genetic energy weapon के फुल पावर को अनलीश नहीं कर सकता हूँ, इसलिए मेरा ये ऑनर होगा कि आप इसे यूज कर सकते हैं। और वो उसे दे देता है। और अब फिर हमें उस टॉल मैन को दिखाया जाता है जिसकी आंखें भी चमक उठती है कि उसके पास एक वेपन आ गया है। और फिर वो उस वेपन को टेस्ट करता है जिसकी पावर बहुत ही ज़्यादा होती है और वो कहता है कि बहुत खूब, ये तो बहुत ही अच्छा ब्लेड है। और ये देखकर वो मिंगयू बो करते हुए कहता है कि कांग्रेचुलेसन जनरल, आपके पास एक वेपन आ गया है। अब इसके बाद वो उन सब का डील कर लेते हैं और उसके पास ऑलरेडी पैसे ट्रांसफ़र हो चुके थे और वहाँ पे वो चला जाता है। और अब फिर हमें सीन चेंज कर लू फेंग होंग और थंडर गॉड और आगो को दिखाया जाता है, जिन्हें इस बात की भनक भी नहीं होती कि कब वो सेक्टर लॉर्ड बंदा आया और कब उसने एयर कटर ब्लेड लिया और कब उसने अपने स्पेस को टीयर करके वहाँ से गायब हो गया। अब यहाँ पे लू फेंग भी शौक होता है कि ये स्पेस टीयर क्या है, ये टू से तीन किलोमीटर तक स्पेस टीयर किया आखिर वो टेलीपोर्ट कैसे हो गया? तो यहाँ पे तभी बबाता कहती है कि बेवकूफ़, उसने टेलीपोर्ट नहीं किया है, वो बस उड़ के यहाँ पे आ गया, क्योंकि वहाँ उसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा थी, जिसके मदद से तुमने उन सब के बारे में नहीं पता लगाया। और यहाँ पे वो सेक्टर लॉर्ड यूनिवर्स के ओरिजिन को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो लू फैंग पूछता है कि आखिर वो उड़ के आया तो आखिर उसकी स्पीड कितनी थी? तो बबाता कहती है कि उसकी स्पीड 32,169 किलोमीटर पर सेकंड थी। अब ये सुनकर लू फैंग भी शौक हो जाता है। अभी इतनी ज़्यादा स्पीड थी, ये जानकर लू फैंग भी शौक हो जाता है कि लाइट की स्पीड भी थ्री लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है, लेकिन इस डॉक्टर लॉर्ड का बंदा अपने एक ही सेकंड में one by tenth of light speed के पावर में आ चुका था। अगर वो सेक्टर लॉर्ड का बंदा चाहता तो अपने थोड़ी सी ही पावर से एक प्लानिट को आराम से डिस्ट्रॉय कर सकती हैं। और अब फिर हमें उसी विला को दिखाया जाता है जहाँ पर लॉर्ड मिंगयू हंसते हुए कहते हैं कि लू फैंग तुमने बहुत ही अच्छा काम किया। और वो फिर पूछते हैं कि आखिर तुम किस यूनिवर्सल लेवल 9 के बंदे के बारे में बात कर रहे हो जिसे कि मुझे मारना है। तो लू फैंग कहता है कि उसका नाम नालानसान है। तो ये सुनकर वो शौक हो जाता है और वो देखने लगता है कि क्या नालानसान। तो लू फैंग कहता है कि क्या इसमें कोई प्रॉब्लम है? तो मिंगयू कहते हैं कि नहीं, इसमें थोड़ी सी तो प्रॉब्लम है, लेकिन ये उतनी ही बड़ी प्रॉब्लम नहीं है। अब हालांकि वो बैटल एक्स वॉरियर का टाइटल ले चुका है और उसके डोमेन लॉर्ड में ब्रेक थ्रू करने के चांस बहुत ज़्यादा हाई है। और यहाँ पे इसी कारण हंड्रेड टाइगर बिल्डिंग उस पर हमेशा एक इलाइट की तरह ट्रीट करते हैं, लेकिन उसने कई सालों से अपना ब्रेक थ्रू नहीं किया है और उसकी एज लाइफ लाइफ स्पैन भी एंड होने वाली है और यहाँ तक कि उसकी स्टेटस हंड्रेड टाइगर बिल्डिंग में भी गिर चुकी है, तो इसलिए ये उतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। तो लू फैंग हाँ थंडर गॉड ये सुनकर थोड़ा सा राहत महसूस करते हैं और वो कहते हैं कि वो नालानसा उन्हें मरना ही होगा, आखिर हमें उसे मारना ही होगा, तभी हम अर्थ को जाके बचा पाएंगे। तो यहाँ पे लॉर्ड मिंगयू अपने आंखों को बंद करते हैं और कहते हैं कि चलो मुझे देखने दो क्या वो यहाँ पे कैंगलैंड स्टार पे है या फिर वो यहाँ पे चला गया। और फिर हमें लॉर्ड मिंगयू को दिखाया जाता है जहाँ पे एक फॉर्मलेस स्पीड एनर्जी चारों तरफ फैलती है जो कि पूरा कैंगलैंड स्टार को घेर लेती है। और एक सेकेंड बाद मिंगयू अपने आंखों को खोलता है और लू फैंग होंग और थंडर गॉड उनके सामने अपनी आशा को लेकर देख रहे होते हैं, लेकिन मिंगयू कहते हैं कि तो भाई लोग इसी के साथ ये वीडियो भी खत्म होती है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और देखते हैं कि क्या लॉर्ड मिंगयू नालानसान को मार पाते हैं या फिर नहीं, या फिर नालानसान उनसे बच के निकल जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।